हाँ तो दोस्तों देखते हैं, अब देखेंगे हम radarphord ka paramanu madal की सीमाएँ, ठीक है। तो radarphord ने अपने परमाणु मॉडल की सीमाएँ में क्या बताया, तो देखिए इन्होंने बताया कि जिन्होंने पहले बताया था कि क्या होता है, कोई परमाणु है, परमाणु के बीच में क्या है, धनावेशित क्या है, धनावेशित क्या है, भाग है, जिसे हम क्या कहते हैं, नाभिक कहते हैं। और नाभिक के चारों ओर क्या होते हैं, कक्षाएँ होती हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, जिसमें क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं। देखिए यहाँ से समझेंगे तो आपको बहुत अच्छे से ये सभी लिख पाएंगे, ठीक है। देखिए इन्होंने बताया कि परमाणु होते हैं, परमाणु के बीच में क्या होता है, केंद्र नाभिक होता है, ठीक है, परमाणु के केंद्र में नाभिक होता है और नाभिक के चारों ओर क्या होते हैं, कक्षाएं होती हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन पर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन पर ऋण, ऋण चार्ज होता है, मतलब क्या होता है, माइनस का चार्ज होता है, और नाभिक पर क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है। तो ये दोनों किस, ये दोनों क्या होता है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन और नाभिक, ये दोनों विद्युत आकर्षण बल, ठीक है, ये दोनों क्या होते हैं, विद्युत आकर्षण बल द्वारा जुड़े होते हैं। क्या, कौन कौन, नाभिक और इलेक्ट्रॉन आपस में विद्युत आकर्षण बल द्वारा जुड़े होते हैं। इसीलिए क्या होते हैं, ये कक्षाएं, कक्षाओं में क्या करते हैं, वृत्तीय गति स्पष्ट, स्पष्ट रूप से क्या होते हैं, करते रहते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि प्लस और माइनस होगा तो ये क्या करेगा, एक दूसरे को आकर्षित करेगा, एक दूसरे को पास लाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही क्या है, नाभिक प्लस है और इलेक्ट्रॉन क्या है, ऋण, ऋण चार्ज है, मतलब माइनस है, तो प्लस माइनस क्या करेगा, इसको आकर्षित करेगा। तो ये दोनों क्या होंगे, क्या होंगे, ये इलेक्ट्रॉन जो होगा ये बाहर नहीं निकलेगा, इससे जुड़ा होगा, इसलिए ये क्या होते हैं, कक्षाओं में वृत्तीय गति करते हैं। तो इनके बीच क्या लगता है, विद्युत आकर्षण बल द्वारा ये क्या होते हैं, आपस में जुड़े होते हैं। परंतु एक देखिए इन्होंने ये बात बताया, परंतु जब इस पर संशोधित किया, सभी वैज्ञानिकों ने अपना प्रयोग किया, तो एक कार्लस मैक्सवेल वैज्ञानिक थे, इन्होंने बताया कि कार्लस मैक्सवेल वैज्ञानिक ने क्या दिया था, विद्युत चुंबकीय सिद्धांत दिया था, ठीक है, विद्युत चुंबकीय एक सिद्धांत दिया था, जिसके आधार पर इन्होंने बताया था कि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार गति करते हैं, ठीक है। जब नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार गति करते हैं तो जब वृत्ताकार कोई भी क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन जब गति करेगा तो उसकी गति के गति के कारण उसकी ऊर्जा हानि होगी, क्योंकि कोई भी व्यक्ति गति करता है, व्यक्तियों की तरफ से समझिए, कोई भी व्यक्ति अगर गति करेगा तो उसकी हानि होगी ऊर्जा की, और जब ऊर्जा की हानि होगी तो उसकी वेग घटेगा कि नहीं घटेगा, और जब वेग घटेगा तो उन्होंने कहा था वेग क्या होता है, वेग समानुपाती क्या होता है, एफ के, ठीक है, वेग समानुपाती एफ, ठीक है। तो जब वेग क्या हो जाएगा, जब वेग घटेगा तो क्या होगा, उसका बल भी घटेगा, और जब बल घटेगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, इसमें गिर जाएंगे, नाभिक में आके गिर जाएंगे, परंतु ऐसा नहीं होता है, ठीक है। इन्होंने क्या बताया था, एक बार और बता रहा हूँ। जब इन्होंने क्या किया, इन्होंने विद्युत चुंबकीय सिद्धांतों के आधार पर इन्होंने बताया कि इलेक्ट्रॉन जब गति करता है तो गति करने के, करता है, जब क्या करता है, वृत्त नाभिक के चारों ओर कक्षाओं में गति करता है, तो गति करने के कारण उसकी हानि होगी, और हानि होने के कारण जब हानि होगी तो वो क्या होगा, उसकी वेग क्या हो जाएगी, धीमी हो जाएगी, उसकी गति क्या हो जाएगी, धीमी हो जाएगी, और धीमी होती जाएगी, धीमी होते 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 क्या होगी, नाभिक में आके गिर जाना चाहिए, परंतु ऐसा नहीं होता है। इसकी व्याख्या करने में radarphord क्या रहे, असफल रहे, ठीक है। तो देखिए यही लिखा गया आपको, कार्लस मैक्सवेल ने क्या हो गया, कार्लस मैक्सवेल ने विद्युत चुंबकीय सिद्धांतों के आधार पर, ठीक है, क्या दिया, कार्लस मैक्सवेल ने विद्युत चुंबकीय सिद्धांतों के आधार पर जब इलेक्ट्रॉन धनावेशित नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार गति करते हैं, जब कोई भी इलेक्ट्रॉन धनावेशित, जो धनावेशित भाग है, धनावेशित भागों के चारों ओर वृत्ताकार गति करते हैं या वृत्तीय गति करते हैं, तो इलेक्ट्रॉन में से विकिरण के रूप में क्या होता है, ऊर्जा की हानि होती है। तो इलेक्ट्रॉनों के विकिरण के रूप में, ठीक है, इलेक्ट्रॉनों की गति के कारण क्या होती है, उसमें ऊर्जा की हानि होती है, ठीक है। हानि होती है, परंतु ऐसा तो हानि होने के कारण क्या होती है, हानि हो अगर होती तो क्या होते, वो नाभिक में गिर जाते, परंतु ऐसा नहीं होता है। हानि होनी तो चाहिए परंतु नहीं होती है, इसीलिए लिखा गया ऊर्जा की हानि होनी चाहिए। जब वृत्ताकार गति कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन तो उसके गति के कारण उसकी ऊर्जा हानि होनी चाहिए, परंतु नहीं होती है। इस तो ऐसा, परंतु ऐसा नहीं होता है। इसकी व्याख्या करने में radarphord असफल रहे, ठीक है। तो इनकी परमाणु मॉडल की पहली कमियां यह है, ठीक है। दूसरी कमियां यह है कि यह मॉडल में कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को स्पष्ट नहीं कर सका, ठीक है। ये जो मॉडल है इसमें कक्षाओं में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उस इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को क्या किया, अस्पष्ट, स्पष्ट नहीं कर पाया। मतलब कहने का मतलब ये है कि ये मॉडल में नहीं बता पाए, radarphord ने इस मॉडल में नहीं बताया कि कच-, किस कक्षा में, किस कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, जबकि हम जानते हैं कि क्या होते हैं इलेक्ट्रॉन, क्या होते हैं, प्रत्येक कक्षा में अलग-अलग इलेक्ट्रॉन होते हैं। पहले कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे कक्षा में आठ, तीसरे कक्षा में अठारह, चौथे कक्षा में बत्तीस, ऐसे ऐसे इलेक्ट्रॉन होते हैं। परंतु बाद में हम लोग जाने, परंतु radarphord ने जब परमाणु मॉडल दिया तो उसमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में नहीं बताया था, ठीक है। तो यही आपका क्या हो जाएगा, इनकी कमियां हो जाएंगी। तो उम्मीद है बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक। तो उम्मीद है दोस्तों बहुत अच्छे से आपको समझ में आया होगा। तो अगर समझ में आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। और आपको बेसिक से अगर आपको परमाणु संरचना पढ़ना है क्लास नाइन्थ का, ठीक है, तो आप जाकर प्ले लिस्ट के अनुसार पढ़िए, ठीक है। प्ले लिस्ट के अनुसार पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा।
अगर कोई भी टॉपिक आपको नहीं समझ में आता है तो उस टॉपिक का नाम लिखिए, चैनल का नाम लिखिए, ठीक है, आपको वो वीडियो मिल जाएगा, आप, आप आराम से जाकर उसे देख सकते हैं। तो उम्मीद है बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।